नमस्कार हिंदुस्तान, export business help series में एक बार फिर से आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के क्वेश्चंस पूछे गए हैं अभय काला जी के तरफ से, प्रशांत राजनौर जी, साजिद अली जी और कृष्णा एग्जिम एक्सपोर्ट इंडिया की तरफ से। और इनके जो मेन जो चार क्वेश्चन हैं उनके अंदर से अगर हम देखें तो मिलता है कि how to calculate the price to negotiate with the buyer, कि किस तरीके से प्राइस को कैलकुलेट किया जाए कि बायर के साथ में निगोशिएट हो सके। वुडन हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स को किस तरीके से एक्सपोर्ट किया जा सकता है, एलसी और एडवांस किस देश में ज्यादा मिल सकता है, और B2B membership जो है उसमें बायर नहीं मिल रहे तो क्या कर सकते हैं। तो आज इन लोगों के जो क्वेश्चंस है, कमेंट्स हैं, उनके ऊपर हम रिप्लाई देंगे। जैसा आप लोगों को पता है कि export business help series का मतलब है कि जहां पे आपको कोई भी दिक्कत हो आप अपना नाम लिख सकते हो और उसके नीचे अपने जो दो हर्डल्स है, दो समस्या जो है वो आप कमेंट कर सकते हो, इस वीडियो के नीचे भी कर सकते हो। अगर आप नए हो तो फटाफट सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार हिंदुस्तान, मैं Chetan Kumar Verma, international biz consultant, Exim business advisor, YouTube channel पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो पहला क्वेश्चन है अभय काला जी का, ये पूछ रहे हैं how to calculate the price to negotiate with the buyer so that we can get 100% advance. तो यहां पे मैं अभय जी को बताना चाहूंगा कि सर, निगोशिएशन एंड एडवांस दोनों अलग प्रोसेस है, दोनों अलग चीजें हैं। किसी के साथ में निगोशिएट जो है वो एक प्राइस लेवल पे किया जाता है और एडवांस की जो बात है वो एक पेमेंट टर्म है। अगर कल का वीडियो भी आप देखोगे हमारा हेल्प सीरीज का, तो उसमें भी एडवांस किस तरीके से मिलता है वो आपको बताया गया है। लेकिन जहां पे बात निगोशिएशन की है, कैलकुलेशन की है, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि सिंपल प्रोसेस है। नंबर 1, आप अपनी जो परचेजिंग कॉस्ट है, प्रोक्योरिंग कॉस्ट है, उसको लीजिए। नंबर 2, उसका जो भी लॉजिस्टिक पार्ट या जो भी आपके एक्सपेंसेस हैं वो सारे ऐड कर दीजिए। नंबर 3, उसमें आप अपना प्रॉफिट मार्जिन ऐड कर दीजिए। यहां से ये तीनों चीजें जब आप ऐड करोगे इसके अंदर, जिसमें पैकेजिंग, लोडिंग, अनलोडिंग सारी चीजें आ जाती है, यानी आपके जितने भी एक्सपेंसेस हैं, परचेजिंग प्लस एक्सपेंसेस और प्लस मार्जिन, जो आप मिनिमम 5 to 10% का ही यहां पे रखिए, ताकि एक टेंटेटिव जो एक्स वर्क जो प्राइस है वो आपकी निकल पाए। इसके बाद में फिर आप FOB और CIF के थ्रू आप वर्कआउट कर सकते हो। तो जब आप ये तीनों प्राइस बायर को देते हो तो वहां पे आपके पास में, क्योंकि जब आप एक्स वर्क दे रहे हो तो ऑलरेडी आप उसमें 10% ऐड कर चुके हो, जब एफओबी दे रहे हो तो आप उसमें खर्चे के साथ में और 2 से 5% एडिशन कर सकते हो और सीआईएफ में उससे उतना ही आप और कर सकते हो। तो इस तरीके से, लेकिन किसी भी तरीके से आपको 20% के अबव नहीं जाना है, क्योंकि 20% एटलीस्ट आप लोगों को लेना चाहिए और यही 20% में आप लोगों का निगोशिएशन प्रोसेस चलता है, क्योंकि इसी के अंदर आपको टैक्स वगैरह भी, आपको जीएसटी वगैरह भी रिफंड मिलता है इंडिया के अंदर, तो वो भी आपको एज एन मार्जिन समझना चाहिए। तो इस तरीके से अगर आप निगोशिएट करते हो तो आप अपने बायर को एक कॉम्पिटिटिव प्राइस दे सकते हो। 100% एडवांस कैसे मिलेगा, ये एक डिफरेंट थिंग है। इसके लिए आपको अपनी exporter registration profile, exporter web profile, online availability, इन सभी चीजों के ऊपर ध्यान देना होगा। जेन्युइन बायर से पहले आपको जेन्युइन सेलर बनना होगा। Exporter registration profile, web profile क्या होती है, कैसे बनती है, नीचे आप ऑन स्क्रीन नंबर देख रहे हो, उनके ऊपर आप कॉल करके डिटेल ले सकते हो। Second question Sajid Ali sir का है, वो कह रहे हैं hello sir, I am new subscriber. तो सबसे पहले तो मैं साजिद अली सर का welcome करना चाहूंगा। I am from Moradabad, Uttar Pradesh, wooden handicraft products manufacture. मैं अपने प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट करना चाहता हूं, क्या आपकी हेल्प मिल सकती है? तो मैं साजिद सर को बताना चाहूंगा कि सर आप मैन्युफैक्चरर हो, बहुत अच्छी बात है, और आप लोगों को तो वैसे भी सामने आना चाहिए, क्योंकि जब एक मैन्युफैक्चरर जब फ्रंट के ऊपर आता है तो वो बहुत सारे मर्चेंट्स को भी काम देता है। आपको क्या हेल्प चाहिए एक्सपोर्ट के रिगार्डिंग, वो आप ऑन स्क्रीन नंबर देख रहे हो, उन पे कॉल करके आप हेल्प ले सकते हो। बाकी वुडन हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट अगर एक्सपोर्ट की अगर आप बात करो तो आपको यूरोपियन कंट्रीज को टारगेट करना चाहिए। और हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट में सर मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि अपनी ऑनलाइन अवेलेबिलिटी के ऊपर, यानी अपनी एक्सपोर्टर वेब प्रोफाइल और इन सब चीजों के ऊपर सबसे ज्यादा फोकस आपको करना चाहिए, क्योंकि इसके साथ में आप डायरेक्टली अपने कंज्यूमर के साथ में, अपने कस्टमर के साथ में इंटरेक्ट कर पाओगे। और जब आप डायरेक्टली एक कस्टमर के साथ में इंटरेक्ट करते हो तो आपका प्रॉफिट मार्जिन जो है वो ज्यादा बढ़ जाता है। और हैंडीक्राफ्ट जो भी है उसका एक शोकेस, ऑनलाइन शोकेस होना बहुत जरूरी होता है, वो भी एक वेल डिजाइंड मैनर के अंदर जो इंपैक्ट डालता है और उसी से आपकी प्रोडक्ट की क्वालिटी का आकलन किया जाता है। तो साजिद सर यहाँ पे जो भी आपको हेल्प चाहिए आप कॉल कर सकते हो। बाकी हैंडीक्राफ्ट से रिलेटेड हमारे 2 वीडियोज ऑलरेडी हैं जो आपको एग्जिस्टिंग वीडियो सीरीज में मिल जाएंगे, तो आप एक बार चैनल पे जाके उनको देख सकते हो। प्रशांत जी पूछ रहे हैं मेरा प्रॉब्लम ये है कि सर एलसी और एडवांस किस देश में मिलेगा? सर मेरे पास बायर एंड नॉलेज है, बट मेरे पास स्टार्ट करने के लिए और सर्टिफिकेट निकालने के लिए पैसे नहीं हैं। तो प्रशांत जी यहाँ पे दो चीजें आपको ध्यान देनी होगी। एलसी और एडवांस किस देश में मिलेगा, ऐसा कोई कंट्री जो है वो स्पेसिफाइड नहीं है।
एलसी और एडवांस ये बायर स्पेसिफाइड होते हैं कि आप अपने बायर के साथ में किस तरीके से इंटरेक्ट कर रहे हो, आप अपने बायर को कितना अश्योर्ड कर पाते हो। एडवांस डिपेंड करता है उस चीज पे। अगर मैं आपको बोलूं कि सर मुझे 10,000 रुपए चाहिए, मैं आपका काम करूंगा, आप मुझे पैसा दो, कोई ऐसे पैसे नहीं देता है जब तक वो एश्योरेंस लेवल आपके अंदर क्रिएट नहीं होगा, जब तक आप उतना अश्योर्ड अपने बायर को नहीं कर पाओगे by way of your document, by way of your profile, by way of your online availability, each and everything यहां पे मैटर करती है बायर अश्योरेंस के लिए। और बायर जितना अश्योर्ड होगा उतना वो आपके साथ में कनेक्ट होगा और उतना वो आपको एडवांस दे सकता है। लेकिन जितना काम, जितनी कोशिश हो सके उतना आपको एडवांस पे ही काम करना चाहिए। एलसी भी अगर आप ले रहे हो तो एटलीस्ट परचेज ऑर्डर के साथ में 50% एडवांस मांगने की हिम्मत सभी लोगों को जो स्टार्टअप एक्सपोर्टर है उन लोगों को एटलीस्ट करनी चाहिए, ताकि आप लोगों का वर्किंग कैपिटल जो है वो आप लोगों के हाथ में आए। 50% अगर बायर नहीं मान रहा है, आपको लग रहा है कि जेन्युइन है, तो आप एलसी दे सकते हो, लेकिन वो भी आपको ECGC policy के अकॉर्डिंग ही देनी चाहिए ताकि वो 50% भी आपका सिक्योर हो पाए। सेकंड इश्यू है आपका कि मेरे पास बायर है, नॉलेज है, बट मेरे पास स्टार्ट करने के लिए सर्टिफिकेट और नहीं है, पैसे नहीं है। सर यहाँ पे सोर्सिंग एजेंट का एक टर्म बताया था कभी मैंने, जो वीडियोज अवेलेबल हैं दो पार्ट के अंदर आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे। जब आपके पास में बायर है, नॉलेज है, तो आप किसी ऐसे मैन्युफैक्चरर को या होलसेलर को पकड़ सकते हो, उसके साथ में आप एक जॉइंट वेंचर बना के या एक कोलैबोरेशन करके आप उनके साथ में काम कर सकते हो। क्योंकि जब आप ये वर्किंग करोगे तभी आपको और पैसा मिलेगा और उस पैसे से आप अपना जो बिजनेस स्ट्रक्चर है वो भी खड़ा कर सकते हो। लेकिन राइट now बिना पैसों के अगर आप ये सोचोगे कि मैं विदाउट सर्टिफिकेट और इन चीजों के काम कर पाऊं तो ये थोड़ा हार्ड है। सेकंड थिंग, आप शॉर्ट सेलिंग के अंदर काम कर सकते हो, यानी एक कंटेनर की बजाय आप कुछ ऐसे प्रोडक्ट चूज कीजिए जो शॉर्ट सेलिंग में हो सकते हैं, जो आप बाय कोरियर भेज सकते हो। इससे भी आप रोटेशन करके पैसा जनरेट कर सकते हो और अपने लिए बाकी के जो बड़े सर्टिफिकेशन हैं वो आप अरेंज करके फिर ह्यूज क्वांटिटी के अंदर आप काम कर सकते हो। तो यहाँ पे कृष्णा एग्जिम एक्सपोर्ट इंडिया, तो ये कृष्णा जी हैं, इनकी प्रॉब्लम है कि B2B site पे काफी टाइम से रजिस्टर्ड पेड मेंबरशिप हूं, लेकिन कोई बायर रिप्लाई नहीं दे रहे हैं। सर B2B site के लिए कल भी एक वीडियो मैंने बनाया था जिसका एक क्वेश्चन था, एक आप जैसे यूजर ने ही पूछा था तो मैंने उनको भी यही रिप्लाई दिया था।
कि B2B site के ऊपर आप लोगों को ज्यादा भरोसा नहीं करना चाहिए। जितना पैसा आप लोग उनकी मेंबरशिप फीस के लिए देते हो, उसकी बजाय अगर आप लोग अपने एक्सपोर्टर वेब प्रोफाइल पे पैसा दो, अपनी ऑनलाइन अवेलेबिलिटी पे पैसा दो, अपने सोशल मीडिया स्ट्रक्चर पे पैसा दो, अपनी जो डिजिटल मार्केटिंग है उस पे पैसा दो, तो वो आपके लिए ज्यादा बेनिफिशियल होगा, ना कि B2B site. क्योंकि B2B site के ऊपर जो इंक्वायरीज आती हैं, अब बहुत लोग कहते हैं कि वो मैनिपुलेटेड भी होती हैं और बहुत सारी चीजें हैं, if but है, और आप लोग ऑलरेडी इतना पेमेंट करके बैठ चुके हो तो आप लोगों को भी ये एक्सपीरियंस आ चुका होगा। तो मैं यहाँ पे आप लोगों को यही कहना चाहूंगा कि आप लोगों को इसके साथ में अपनी खुद की ऑनलाइन अवेलेबिलिटी पे ज्यादा जोर देना चाहिए, ताकि आप लोग इसके ऊपर बहुत बेहतर तरीके से काम कर पाओ। दूसरा क्वेश्चन है, export business में पेमेंट बायर से एडवांस कैसे लूं, उसके लिए क्या करना होगा स्टार्टअप के लिए? सर एडवांस पेमेंट लेने के लिए कुछ चीजें होती है, जैसे आप एक बायर को वो जेन्युइन है या नहीं है ये चेक करते हो, तो बायर भी सेलर जेन्युइन है या नहीं ये चेक करता है। तो यहां पे आप लोगों को काम करना होगा इन चीजों के लिए, आपको एक प्रॉपर अपना बिजनेस स्ट्रक्चर जो है वो डेवलप करना होगा, प्रॉपर आपको अपनी एक्सपोर्टर वेब प्रोफाइल डेवलप करनी होगी, उसके साथ में अपनी ऑनलाइन अवेलेबिलिटी के ऊपर भी आपको ध्यान देना होगा। और जितना आप, जैसा मैंने अभी रिसेंटली कहा कि जितना आप लोग अपने बायर को अश्योर्ड कर पाओगे उतना आपका बायर आपके पास से एडवांस पेमेंट के अंदर माल लेने को तैयार होगा। अब ये पार्ट ऑफ कम्युनिकेशन है, इस लोगों के लिए आपको अपनी कम्युनिकेशन स्किल और इन सब चीजों को भी डेवलप करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये थे 4 क्वेश्चन। अगर आप लोगों के भी कोई प्रॉब्लम है, कोई आप लोगों को एक्सपोर्ट में कहीं पे भी कोई दिक्कत है, तो आप अपना नाम लिखकर कमेंट कर सकते हो। export business हेल्प सीरीज में आप लोगों के क्वेश्चन को भी लिया जाएगा और एक्सप्लेन किया जाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट 4 क्वेश्चंस के साथ में। तब तक स्वस्थ रहिए, एक्सपोर्ट के लिए सोचते रहिए, खुद को, खुद की पर्सनैलिटी को, खुद की स्किल्स को डेवलप करते रहिए, क्योंकि जब आप आगे बढ़ोगे तभी देश आगे बढ़ेगा। जय हिंद, जय भारत।